Hello friends, welcome to selection desk a path of success. तो फ्रेंड्स, आज आपको लोगों के लिए एक ऐसी न्यूज़ लाया हूँ जिसमें कि एक काफ़ी वैकेंसी आई है ग्रामीण डाक सेवक में, जीडीएस में। तो उसकी वैकेंसी यानी 1700 प्लस वैकेंसीज है। हम्म, आप लोगों के लिए काफ़ी बड़ी न्यूज़ है कि इससे भी ज़्यादा वैकेंसी है जो कि तीन सर्किल में मैं सबका बताऊँगा आपको। अगर आप इस चैनल पर नहीं है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारे साथ बने रहे। हम आप लोगों के लिए हर चीज़ प्रोवाइड करते हैं, ठीक है। इसी तरह से हम आप लोगों के लिए स्टडी मटेरियल प्लस ऐसे नोटिफिकेशन और आप लोगों तक जल्दी जल्दी न्यूज़ पहुंचाने की कोशिश करते हैं। तो फ्रेंड्स, जैसे कि मैं इसमें आपको पूरी डिटेल्स बताऊंगा। अगर हम ओवरव्यू लेते हैं तो ये जो इंडियन पोस्ट बैंक होते हैं उनमें जीडीएस यानी जो ग्रामीण डाक सेवक होते हैं उनकी वैकेंसी है। वैकेंसी कितनी है हमने बात की है, यानी 1700 से ज़्यादा वैकेंसीज हैं। मैं आप लोगों को बताऊंगा और इसके बाद एक वीडियो आएगी जिसमें आप लोगों को बताया जाएगा किस तरीके से आप फॉर्म फिल कर सकते हो, ठीक है। उसमें पूरी डिटेल बताऊंगा आपको स्टेप बाय स्टेप। आप अगर वही वो वीडियो चाहिए आपको तो प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए कि सर हमें फिल करना होता है, किस तरीके से करना है। तो पहले ये नोटिफिकेशन का बता देता हूँ कि क्या है इसमें, कौन-कौन एलिजिबिलिटी है, क्या है सब कुछ। और इसकी बात करते हैं तो तीन जोनों में आई हुई है ये, और अप्लाई डेट क्या है इसकी, कब से स्टार्ट हुआ है, एज कितनी है, इसकी फ़ीस क्या है, ठीक है। तो ये सब की बातें करते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बात करता हूँ कि इसमें 1700 वैकेंसी है, प्लस ये तीन जगह से निकली हुई, कहाँ, एक तो दिल्ली सर्किल में, प्लस हिमाचल प्रदेश में और एक झारखंड में। इन तीन जगह से ये वैकेंसी निकली हुई है। वैकेंसी काफ़ी अच्छी है। अगर आपने अभी तक टेंथ पास किया है, आपका कोई कोई भी हो जो कि उनको जॉब की रिक्वायरमेंट है, क्योंकि इस जॉब में क्या होता है, जैसे कि आप लोगों के पास अभी हाल ही में आपको जॉब की रिक्वायरमेंट है तो ठीक है, आपके लिए अच्छा ऑफर होता है और इसके साथ आप फर्दर जो भी तैयारी करना चाहते हैं वो कर सकते हैं, ठीक है। इस तरीके से अच्छी जॉब है अगर सब लोगों के लिए जो आगे पढ़ना चाहते हैं, उनके लिए फैमिली सपोर्ट नहीं है तो मेरे हिसाब से ये आपको ज्वाइन कर लेना चाहिए। तो अपन एक एक करते इसके बारे में बताता हूँ आपको। तो सबसे पहले बात करते हैं हम इसकी जो है और भी तो ले लिया हमने, जो बात कर रहे हैं वैकेंसी आई है ना, वो किसकी आई है, जो एक ग्राम डाक सेवक होता है इसकी वैकेंसी आई हुई है। इसमें कुछ नहीं बताया जो है कि, कि जो आपको पता है डाक सेवक का क्या काम होता है, गांव में जो आपके पास आती है चिट्ठियाँ उनको कलेक्ट करना, डिस्ट्रीब्यूट करना, ये सब काम होता है इन सब के बारे में। और आपकी जो पे स्केल बता देता हूँ कितनी है आपको इसमें जो सैलरी मिलेगी, काफ़ी लोगों का डाउट होता है सैलरी क्या मिलेगी, यानी आप लोगों को दस हज़ार सैलरी प्रोवाइड की जाएगी, प्लस आपको रहने के लिए अकोमोडेशन भी प्रोवाइड किया जाएगा। तो आप लोगों के लिए इनिशियली इतना काफ़ी होता है, उसके बाद आपकी सैलरी बारह हज़ार के समथिंग हो जाएगी। नेक्स्ट हम बात करते हैं तो इसमें जो एज, यानी एज कितनी आप लोगों की 18 टू 40 इयर्स के बीच होनी चाहिए। अगर आप जनरल से बिलोंग करते हो, अगर आप कैटेगरी से बिलोंग करते हो लाइक ओबीसी हो गया, एससी एसटी, तो उन लोगों के लिए रिलैक्सेशन होता है। आपको पता है एसटी एससी के लिए 5 इयर्स, ओबीसी के लिए जो नॉन क्रीमी लेयर के हैं 3 इयर्स और ई एस यानी जो जनरल में अभी आया है उनके लिए कोई भी रिलैक्सेशन नहीं है। तो नोटिफिकेशन पूरा मैं आपको एक एक चीज़ बता रहा हूँ किस तरीके से है। प्लीज़ चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब करें, आप लोगों को तो हम न्यूज़ पहुँचाते हैं, तो इसी तरह हमारे साथ बने रहे। नेक्स्ट हम बात करते हैं तो एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या है, ठीक है। सबसे बड़ा भाई इसकी है क्या, तो आप लोगों के लिए क्या है, टेंथ होना चाहिए और टेंथ में इंग्लिश और मैथमेटिक्स होने चाहिए। और सबसे बड़ा क्या है इसमें, आपको compulsory knowledge of local language, यानी आप लोग अगर दिल्ली में हो तो दिल्ली की लोकल को आपको पता है लैंग्वेज तो हिंदी है चल जाएगा। अगर हिमाचल प्रदेश झारखंड में वहाँ की अगर लोकल लैंग्वेज अलग है तो उसका आपको बेसिक नॉलेज होना चाहिए कि आपको बोलना आ जाए, क्योंकि आपको पता है ये डाक सेवक क्या गाँव में तो उनकी लैंग्वेज आप समझ नहीं पाओगे तो आपके लिए सर्वाइव करना बहुत मुश्किल हो जाएगा। नहीं नॉर्मल है, हो जाता है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ऐसा नहीं है आप। और इसका ये बता देता हूँ, आप ऑल ओवर इंडिया के कैंडिडेट्स इसको फिल कर सकते हैं, ना कि जिस रीजन से है उससे कोई भी इसको फ्रेंड्स आप लोग फिल कर सकते हैं। अगर आप राजस्थान या फिर यूपी से भी बिलोंग करते हो तो आप इन वैकेंसी को फिल कर सकते हो, ठीक है। ये सब सर्किल मैंने बता दी है, अलग है, जो कि तीन सर्किल में आई हुई है, उनका मैंने आप लोगों को बता दिया है सब। अब नेक्स्ट हम बात करते हैं जो कि एकोमोडेशन और ट्रेनिंग तो नॉर्मल होती है, उनमें क्या बताना। नेक्स्ट जैसे कि आपको एज का बता दिया और रजिस्ट्रेशन का मैं बता देता हूँ, रजिस्ट्रेशन कब होगा इसका। और रजिस्ट्रेशन की बात करें तो इसका होगा सात जून से, है ना, स्टार्टिंग है रजिस्ट्रेशन की, और कब तक, बारह जुलाई तक। इसके बीच रजिस्ट्रेशन कर सकते हो। अप्लाई आप सात जून से या फिर तेरह जून से आप अप्लाई कर सकते हो। कब, तेरह जून से आप अप्लाई कर सकते हो, यानी रजिस्ट्रेशन आपका स्टार्ट हो गया है, लेकिन अप्लाई उसके बाद आप तेरह जून से कर सकते हो, या तेरह जून से आप रजिस्ट्रेशन दोनों एक साथ भी कर सकते हो। और इसकी लास्ट डेट है जो अप्लाई करने की वो क्या है, बारह जुलाई। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट डेट है, आपको कौन सी डेट याद करनी है, एक तो सात जून और एक बारह जुलाई, ये दोनों, यानी इसके बाद आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करते हैं अगर इसमें फीस क्या है आप लोगों की, तो इसमें फीस है हंड्रेड रुपीज़ जनरल और ओबीसी के लिए, जनरल प्लस ओबीसी के लिए। और आपको पता है एससी एसटी और जो वीमेंस है महिलाओं के लिए ये बिल्कुल फ्री है, नो कॉस्ट इनके लिए फी बिल्कुल भी अप्लाई नहीं है, ठीक है। इस तरीके से जो इन्फॉर्मेशन थी मैंने शेयर किया आप लोगों के पास। बात करते हैं कि वैकेंसी कितनी आई होगी, ठीक है, उन सब के बारे में आपको बताता हूँ। और आप लोग इसको प्लीज़ फिल करें अगर आप लोगों को ज़रूरी है तो, क्योंकि काफ़ी अच्छी वैकेंसी है, सत्रह सौ से प्लस है। अब हम बात करते हैं जो कि सभी सर्कल की बताऊंगा कितनी कितनी Post है। अब अभी हम दिल्ली की बात कर रहे हैं तो दिल्ली में तो टोटल वैकेंसी 174 है। और कैटेगरी वाइज आप देख सकते हैं कि ई डब्ल्यू एस वाले में अठारह, ओ बी सी की 42 और जनरल की 74, एस सी एस टी, ये सब इनकी वैकेंसी टोटल 174 है, जो कि दिल्ली जोन से, कहाँ से, दिल्ली से। अब हम बात करते हैं नेक्स्ट हिमाचल प्रदेश और झारखंड की।
नेक्स्ट हम बात करते हैं कि हिमाचल प्रदेश में कितनी वैकेंसी है। अब हम बात करें किसकी, हिमाचल प्रदेश की, ठीक है। हिमाचल प्रदेश में है आप लोगों को जो कि देखो जनरल के लिए कितनी है, तीन सौ तेईस सीट है, ओबीसी के लिए one eighty two, SC के लिए वन थर्टी वन, टोटल मिला के लिए आपको यहाँ इस जोन में बहुत सारी वैकेंसी है, नहीं सात सौ सत्तावन टोटल वैकेंसी है। तो आप लोग कहीं से बिलोंग करते हो, अगर हिमाचल प्रदेश में आपको जॉब करनी है तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो, बशर्ते आपको वहाँ की लोकल लैंग्वेज आनी चाहिए। तो ये थी। अब हम बात करते हैं झारखंड वाले की। तो फ्रेंड्स झारखंड में मैं टोटल वैकेंसी आपको बताता हूँ। फ्रेंड्स अब बात करते हैं हम झारखंड की, तो झारखंड में भी टोटल वैकेंसी काफ़ी ज़्यादा आठ सौ चार वैकेंसी है आप लोगों के पास, और जनरल की तीन सौ सैंतालीस है, ओबीसी के लिए आपको नाइन्टी सेवन है, और एससी के लिए नाइन्टी नाइन, एसटी के लिए दो सौ एक। तो मतलब आपके लिए टोटल मिला के सत्रह, ये आपने अभी बात की थी जो झारखंड की है ये वैकेंसी, तो टोटल मिला के आपके पास सत्रह सौ से ज़्यादा वैकेंसी है। तो काफ़ी वैकेंसी आप लोगों के लिए, अगर आप फिल करना चाहते हैं तो इसका एप्लीकेशन रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो गया है। हम लोग आप लोगों के लिए प्रोसेस बताएंगे किस तरीके से, अगर आपको जानना है कि किस तरीके से फॉर्म फिल करना है, ऑनलाइन मोड क्या है इसका, तो वो सब भी हम बता सकते हैं। आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए अगर आपको चाहिए तो। तो फ्रेंड्स आशा करता हूँ वीडियो पसंद होगा होगा, आप लोगों के लिए हेल्पफुल लगा, इसलिए मैंने बनाने की कोशिश की। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। Thank you so much watching this video, again thank you so much.